लगभग एक माह पहले मैंने आपको एक वीडियो दिखाई थी जिसका नंबर था 302। उसमें मैंने जो ड्रिंचिंग की थी पौधों में, जिन पौधों की टहनियाँ सूख रही थी, पत्ते गिर चुके थे या जो थे वो पीले पड़े हुए थे और उनमें कोई भी नई फुटान नहीं हो रही थी। किसान साथियों, जब मैंने ये ड्रिंचिंग की थी उस समय पौधों की ये हालत थी, आप स्वयं देख लीजिए। उसके लगभग कुछ पंद्रह दिन बाद मैंने एक और वीडियो दिखाई थी 310 नंबर, जिसमें इसी समस्या पर जो तीन वर्ष से बड़े पौधे हैं उन पर यही समस्या थी और वहाँ पर एक प्रयोग हुआ था जिसमें उन्होंने जड़ में बोर्डो मिश्रण या कॉपर ऑक्सीक्लोराइड की ड्रिंचिंग की थी और जो कैनोपी है वहाँ पर थायोफिनाइट मिथाइल और निस्टोड की ड्रिंचिंग की थी। कैनोपी से मेरा मतलब है कि जहाँ तक उसका फैलाव होता है वहाँ पर उन्होंने एक लाइन बनाकर उसमें ड्रिंचिंग की थी। दोनों ही बातों के अभूतपूर्व परिणाम हैं। जो 310 नंबर की वीडियो में है वो केवीके का प्रयोग है, वो मैंने आपको दिखाया था। और आज मैं ये 302 नंबर की जो मेरी वीडियो थी, जो मैंने ड्रिंचिंग की थी, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। आज जब मैंने इन पौधों को देखा, देख तो मैं इन्हें दो तीन दिन से रहा हूँ, तो इनमें भरपूर फुटान है। प्रत्येक टहनी जो सूखी हुई भी थी उसमें से लगभग 90% से ज़्यादा टहनियों पर उसमें आगे का कुछ हिस्सा छोड़कर पीछे से पूरी फुटान है और पूरा पौधा हरा भरा बना हुआ है। किसान साथियों, यहाँ पर एक बात मैंने नोट की है जो मैं आपके साथ साझा करना चाहता हूँ, वह है कि जो ये फुटान है इसमें जो पत्तियां निकल रही हैं उनका जो आकार है या साइज है वो थोड़ा सामान्य पत्तियों से थोड़ा कम है। इसका कारण यह हो सकता है कि अभी पौधे में नई जड़ों का विकास शुरू हुआ है और उन नई जड़ों ने थोड़ा भोजन लेना शुरू किया है और पत्तियां बहुत अधिक मात्रा में है। जब मैंने इस बात को अपने साथियों से डिस्कस किया तो यही कारण पता चला कि इसमें अभी पत्तियों का साइज थोड़ा छोटा रहेगा क्योंकि जड़ें अभी कम हैं। ये जड़ें सुरक्षित रहें इसके लिए अब मैं क्या करने जा रहा हूं वो मैं आपको बता रहा हूं। आज मैं इसमें फिर ड्रिंचिंग करूंगा। रात मैंने नीला थोता और जो चूना है उसको भिगो कर रखा है और उससे मैं बोर्डो मिश्रण बनाऊंगा, जिसका के पूरा विवरण मैं 302 नंबर वीडियो में बता चुका हूं। और आज फिर इनमें एक लीटर जो बोर्डो मिश्रण है उसकी ड्रिंचिंग करूंगा। सफाई मैंने करा दी है, उसके बाद ड्रिंचिंग कराने के बाद वहां ढककर और मैं उसमें मल्चिंग कर दूंगा। थोड़ा पानी भी दूंगा ताकि नमी बनी रहे। जो ये पानी वाली बात है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको पौधों में बहुत अधिक पानी नहीं देना है और नमी बनाना है। और कोशिश कीजिए, जो मैं बार-बार दोहराता हूँ, कि पानी पौधों के तनों के पास न लगे, पानी उनसे दूर रहे, वहाँ तक नमी पहुँचनी चाहिए। अगर पानी लग गया, ये समस्या वहाँ पर बहुत आती है कि जो लोग फ्लड से इरिगेशन करते हैं, जिनके यहाँ ड्रिप सिस्टम नहीं है, जो फ्लड से देते हैं वहाँ पर देखिए आपके ऊपर जो तह सतह है वहाँ पर एक लेयर सी बन जाती है, जिससे कि हवा का आवागमन कम हो जाता है और नमी बहुत अधिक देर तक नीचे बनी रहती है और उससे हमारी जड़ें जो हैं वो गलने लगती हैं। और जब जड़ें गलने लगती हैं तो वो भोजन नहीं ले पाती और फलस्वरूप पत्ते पीले पड़ने लगते हैं, धीरे-धीरे पत्ते गिर जाते हैं और उसके बाद आप देखेंगे कि इस रोग में ऊपर से टहनी सूखनी शुरू होती है। अगर आपके साथ ऐसा ही कुछ हो रहा है तो आप बोर्डो मिश्रण बनाइए और उसमें ड्रिंचिंग करिए। एक बात मैं यहाँ पर फिर याद दिलाना चाहता हूँ कि इस प्रयोग को बहुत ध्यान से करना है और मेरा पूरा विश्वास है कि इससे फ़ायदा ही होगा। अगर आप ये कार्य जैसा मैंने बताया है उसी प्रकार करेंगे तो फ़ायदा होना स्वाभाविक है। किसान साथियों, आजकल सब भाई nimboo ki kheti करना चाह रहे हैं। नींबू का भाव बहुत अधिक है, सुना है कि चोर भी आ रहे हैं आजकल जो नींबू तोड़ कर ले जाते हैं। जो मंडी है उसमें भाव इसका 200 से 250 रुपये किलो तक है। कल मैं अपने साथी नवेद जी से बात कर रहा था तो वो बता रहे थे कि खेत से ही 250 रुपये किलो जा रहा है। इस बात को देखकर ये मत सोचें कि नींबू को हाई डेंसिटी पर लगा दें या हम गुट्टी वाले पौधे लगा दें। अच्छे पौधों का चुनाव कीजिए और इस बात का ध्यान रखिए कि नींबू के लिए जो पौधे हैं वो बीज वाले ही होने चाहिए। ये मैं नहीं कहता, ये जो रिसर्च सेंटर है, जो नींबू के रिसर्च सेंटर है, वो सब कहते हैं और इसके जानकार सभी ये बात बताते हैं।
अगर आप इन बातों का ध्यान रखोगे, जो पहले दो वर्ष है उसमें सबसे अधिक समस्या जो नींबू में आती है वो यही आती है, जड़ गलन की और पत्तियों का सूखना। जब नए पत्ते निकलते हैं तो एक और समस्या आती है जो होती है आपकी नींबू की तितली, या उसमें आपका आता है लीफ माइनर या आता है थ्रिप्स। किसान साथियों, इस बार मैंने अपने जो डेढ़ वर्ष के अमरूद के पौधे हैं नींबू पर, जो मैंने पत्तियों का रस बनाया था उसका स्प्रे किया था, उसके मुझे बहुत अच्छे परिणाम मिले। और जो मैंने बायोफोलियर केयर फॉर पेस्ट है वो किया था, मैंने उसका पंद्रह दिन बाद स्प्रे किया था, अभी तक मेरे पत्तों पर मुझे कोई कीट नज़र नहीं आया है। आज मैं एक स्प्रे बायोफोलियर केयर का और कराऊंगा अपने पौधों पर और उसके भी परिणाम साझा करूंगा। किसान साथियों, मुझे बहुत भाई ये लिखते रहते हैं कि दो तीन फ़ोटो भेज देते हैं और मुझे सीधा सवाल पूछते हैं कि इसका ट्रीटमेंट बताइए। किसान साथियों, मैं इस प्रकार नहीं बता सकता, मुझे पौधे के बारे में कुछ भी पता नहीं है और इतने अधिक मैसेज आते हैं कि सबके लिए संभव नहीं है। आप चाहें तो मेरे फार्म पर आ सकते हैं, यहाँ पर बात कर सकते हैं। आप आइए, बैठिए, मैं आपका स्वागत करूँगा, आपको पूरी जानकारी दूँगा। आप थोड़ा सीखने की कोशिश करिए। अगर ये भी कार्य नहीं कर सकते, जितने भी किसान भाई नींबू की खेती करते हैं, मेरा उनसे अनुरोध है कि आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करें, जिसके लिए एक वार्षिक फ़ीस है। आप वह फ़ीस दे सकते हैं, एक साल तक वहाँ रह सकते हैं और वहाँ बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और अपना ज्ञान बढ़ा सकते हैं, अपने पौधों को सुरक्षित रख सकते हैं। उसके बाद आप चाहें तो उससे बाहर भी जा सकते हैं। किसान साथियों, जो मैंने आज बताया वो था कि आपको पौधों में जो इनमें के टहनियाँ सूखती हैं, पत्ते पीले पड़ते हैं, जो डाईबैक रोग है, फाइटोफथोरा है, उसका इलाज। और इसमें ध्यान ये रखना है, बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है कि ड्रिंचिंग के बाद पौधे के आसपास नमी बनी रहनी चाहिए। आप उसमें हल्का पानी दीजिए और उसे इस प्रकार मल्चिंग कर दीजिए कि जिससे कि नीचे हल्की हल्की नमी बनी रहे। क्योंकि इस समय जड़ें नहीं निकली हैं, उनको सुरक्षित वातावरण चाहिए, बहुत अधिक पानी नहीं चाहिए, कोई खाद नहीं चाहिए। जैसे ही ये जड़ें थोड़ी व्यस्क होंगी, थोड़ी और बढ़ेंगी, तब हम इनको खाद भी देंगे। और ये जो पत्ते दिखाई दे रहे हैं आपको, इसमें छोटे छोटे पत्ते हैं, उनका आकार इसलिए भी छोटा है कि अभी जड़ें छोटी हैं। कुछ महीने बाद, दो तीन महीने बाद यही पत्ते आगे बड़े होंगे, आपका पौधा स्वस्थ होगा। किसान साथियों, अंत में एक बात और कि आप अगर नींबू के पौधे चाहते हैं तो उसकी बुकिंग शुरू है और आप ये नींबू के पौधे हमारे यहाँ से जो बीजू पौधे हैं सीसीआरआई के हैं, आप वो बुक करा सकते हैं। जो किसान भाई मध्य प्रदेश के हैं या जो अधिक पौधे एक हज़ार या उससे अधिक पौधे लेना चाहते हैं तो हम उनके यहाँ सीधा यही इंतज़ाम कराएंगे कि पौधे वहाँ से सीधे उनके यहाँ पहुँचे, जिससे आपकी भी बचत होगी और हमारे भी समय की बचत होगी। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में अवश्य बताएं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।